नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ANIL CHOUDHARY, आपके अपने यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, यूक्रेन में काफ़ी इंडियन स्टूडेंट हैं जो MBBS कर रहे हैं और यूक्रेन और रशिया में युद्ध होने की संभावना है और कई जगह युद्ध के संकेत मिल रहे हैं और बहुत ही ख़राब स्थिति बनी हुई है। इन सबको लेके इंडियन स्टूडेंटों के पेरेंट्स और ख़ुद स्टूडेंट बहुत ज़्यादा चिंतित हैं। काफ़ी स्टूडेंट यूक्रेन में फंसे हुए हैं, तो मैं पेरेंट्स और स्टूडेंट को यही कहूँगा कि आप अपने हॉस्टल में रहें और जो गाइडलाइन जारी की हुई है वहाँ के गवर्नमेंट के द्वारा या फिर इंडियन एम्बेसी के द्वारा, आप उनका पालन करें, क्योंकि ये युद्ध है, इसमें कुछ भी हो सकता है। अब देखो, सोशल मीडिया पे भी मैं पेरेंट्स को बताना चाहूँगा, कुछ बड़ा चढ़ा के भी बताया जा रहा है। आपको पता है कि आजकल चीज़ें कुछ होती हैं और उनको न्यूज़पेपरों के द्वारा अलग तरीके से शो किया जाता है, लेकिन फिर भी आप अपने स्टूडेंट को या अपने बेटे को समझाइएगा कि अभी नॉर्मल इतनी मतलब ज़्यादा स्थिति बिगड़ी नहीं है, लेकिन और आगे भविष्य में बिगड़ने की संभावना है। हो सकता है कई जगह ये भी कहा जा रहा है ये तृतीय विश्व युद्ध का रूप ले ले, तो आप स्टूडेंट से बोलें अपना राशन कम से कम दो हफ्ते का पहले से ले लें। इसके अलावा कुछ पैसे आप डाल दीजिएगा, इमरजेंसी में हो सकता है पैसे की रिक्वायरमेंट हो उनको, तो वो अपने पैसे वहाँ की लोकल जो करेंसी है वो निकाल के रखें। और पेरेंट्स, मैं आपसे यही कहूँगा, आप किसी भी तरीके की चिंता ना करें। हर कंट्री में इंडियन एम्बेसी है, वो टाइम टू टाइम स्टूडेंट का ध्यान रखेगी, टाइम टू टाइम गाइडलाइंस जारी करती रहेगी। और ये दो कंट्रियों का युद्ध है, इसमें स्टूडेंट से किसी को कोई मतलब नहीं है। कोशिश ये की जाएगी कि स्टूडेंट को किसी भी तरीके की जनहानि ना हो, लेकिन युद्ध है, इसमें कुछ कह भी नहीं सकते। तो आपको बस मैं यही कहना चाहूँगा, आप थोड़े से स्टूडेंट एक्टिव रहिएगा और परिस्थिति के अनुसार अपने आप को ढालने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि कई चीज़ें ऐसी होती हैं जैसे बोलने में अच्छी लगती हैं, लेकिन ऑन the spot जो डिसीजन होंगे वो स्टूडेंट आपके होंगे। आप समझना वहाँ की परिस्थितियों को और परिस्थिति के अनुसार ही अपना कदम उठाना। इसके अलावा दोस्तों, अब इसमें अपन कुछ नहीं कर सकते। इंडियन गवर्नमेंट अपने लेवल पर कार्रवाई कर रही है अब इंडियन स्टूडेंटों को बुलाने के लिए, लेकिन एक साथ इतने इंडियन स्टूडेंटों को नहीं बुलाया जा सकता। न्यूज़पेपर के अनुसार ये बताया जा रहा है अभी भी यूक्रेन में लगभग पंद्रह हज़ार से अठारह हज़ार स्टूडेंट है और एक फ़्लाइट में ज़्यादा कैपेसिटी होती नहीं, ढाई सौ या तीन सौ स्टूडेंट आ सकते हैं, तो एक साथ इतनी फ़्लाइट अरेंज नहीं की जा सकती। तो कहीं ना कहीं समय लगेगा और आप अच्छे समय का इंतज़ार कीजिएगा। कुछ दिन की तनातनी हो सकता है आठ दस दिन में मामला शांत हो जाए, लेकिन जब तक मामला गर्म है तो आपको सुरक्षित और सचेत रहना होगा। कहीं किसी भी लापरवाही की वजह से आप आ जाएं तो हो सकता है आपको बहुत बड़ा नुकसान हो। तो दोस्तों, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।